हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल साइबो टेक कैंपस नवादा आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे एकसल में बाइनरी को डेसिमल में कनवर्ट करना देखें इसके लिए आपके पास एकसल के अंदर बिन टू डेक फंक्शन है बहुत ही सिंपल फंक्शन है इसका सेंटाक्स है कि इसके अंदर आपको उस नंबर को लिख देना है बाइनरी नंबर को लिखना है जिसका डेसिमल एक्ववलेंट आपको चाहिए और बाइनरी नंबर जो कि सिर्फ वन और जीरो के मिले से बना हुआ होता है मैं किसी एक नंबर को अपने मन से यहाँ पर टाइप करके ब्राकेट बंद करता हूं और इंटर प्रेस करता हूं देखिए इसका जो डेसिमल एक्ववलेंट है वो यहाँ पर चला आया आप चाह सकते हो साइंटिफिक कैल्कुलेटर को यूज करके आप पता कर सकते हूं कि यह सही एंसर है या नहीं अभी यहाँ पर मैंने एक कॉलम के अंदर कुछ बाइनरी नंबर्स रखे हैं और यहाँ पर मुझे उनका डेसिमल एक्ववलेंट निकालना है तो मैं इस पूर्य सेल को सेलेक कर लेता हूं उसके बाद मैं लिखता हूं इक्वल्स बिन टू डेक ब्रकेट ओपें और वैल्यू के जगा नंबर के जगा मैं सेल एक्ववलेंट को पास कर देता हूं और ब्रकेट बंद और कंट्रोल इंटर में प्रेस करता हूं देखिए यहाँ पे आपके सामने यहां जो नंबर है उसका डेसिमल इक्ववलेंट यहां आ गया अगर आप चाहे तो आप ऐसे भी यूज कर सकते हो यहां पे आप लिख सकते हो इक्वल्स सिंगल सेल में बिन टू डेक ब्रकेट ओपन सेल अड्रस ब्रकेट बंद इंटर और उसके बाद इसको आप नीचे क के तरफ कंट्रोल डी से डाउनवर्ड फिल कर सकते हो लेकिन अब गौर्ण करने वाली बात यह है कि आप जो यहां पर बाइनी नंबर आपने जो लिखा है तो क्या आप यहां पर अगर कितना भी डिजिट डालोगे तो क्या है यह पॉसिबल है कि उसका वह डेसिबल 7, 8, 9 टाइमस मैंने 1 लिखा आप चाहो तो 1 के साथ 0 भी मिक्स कर सकते हो यहां पर नंबर अवलेबल है 511 यह मैक्सिमम वैल्यू हो गया आप ऐसा कर सकते हो 1, 0, 0, 0, 0 अभी जो है यह आपका 2, 5, 6 डिजिट का है 1, 1, 1, 1 चलिए 9 डिजिट तक लेकिन जैसे ही आप 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 डिजिट आप डालते हो तो देखो यहां पर यह माइनस 1 इसने दे दिया क्योंकि 9 डिजिट इसने यूज किया magnitude बिट के रूप में जबकि जो सबसे leftmost डिजिट है वो एक बिट इसने यूज किया है as a sign बिट 1 निगेटिव के लिए इस्तमाल होता है और जीरो पोजिटिव के लिए और प्रबाबली जो है एक्सेल टूस कम्प्लिमेंट नोटेशन यूज करता है निगेटिव नंबर को डिस्पले करने के लिए तो आप इस बात का ख्याल रखेंगे कि यहां पे जो बायनरी नंबर आपको लिखना है या फंक्शन के अंदर अगर आप डारेक्ली इस तरीके से को बायनरी नंबर लिखते हो तो इसमें आप 10 डिजिट्स से कम ही आप वैल्यू डालो बायनरी फॉर्म में अधर्वाइज यह फंक्शन है नम एर मैसेज रिटर्न कर देता है तो उमीद करता हूँ कि अब आप लोग भी एक्सेल के चैयर करना ना भूले जिन लोगों ने भी अवी तक चैयल को सबस्क्राइब नहीं किया है प्लीज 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 चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सबस्क्राइब करड़े बेल बटन को हिट कर दे ताकि जो भी वीडियो में अप्लोड करूं उसका नोटिफिकेशन से पले आप लोगों तक पहुंचे वीडियो के अंद तक बने राने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद थैंक्स थैंक्स अलोट